Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे प्लांट्स के नेम बताने वाली हूँ जिनमें से देखिए बहुत ज़्यादा खुशबू आती है और ज़्यादातर से सब इन प्लांट को अपने गार्डन में खुशबू के लिए ही ऐड करते हैं, क्योंकि इन पे देखिए मधुमक्खियाँ, तितलियाँ इस तरीके से आते रहते हैं, अट्रैक्ट करते हैं ये अपनी साइड इन चीज़ों को, तो इसलिए इन प्लांट्स को ज़्यादातर से सब अपने गार्डन में ऐड करते हैं। तो कौन कौन से प्लांट्स हैं, नेम भी आपको स्क्रीन पर उनके मैंशन कर दूँगी, उससे आपको आसानी हो जाएगा कौन सा प्लांट है, किस तरीके का दिखाई देता है। सो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए, काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। फर्स्ट नंबर पर तो आप मेरे सामने देख रहे हो प्लूमेरिया बोलते हैं इसको, चंपा भी बोलते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है, वाइट कलर के इसके फूल आते हैं। इसमें आपको कलर भी मिल जाते हैं और कटिंग से ये प्लांट बहुत ईजी तैयार होता है। आप जितना मर्जी इसकी कटिंग लगाओगे और इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है कि अपने आसपास की जगह को भी ये प्लांट महका कर रखता है। इसके कलर आपको मिल जाते हैं, इसमें रेड मिल जाता है, ऑरेंज मिल जाता है, इस तरीके से येलो भी मिलता है। इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। सेकंड नंबर पर है हमारा मधु कामिनी प्लांट। कामिनी, मधु कामिनी, इसकी बहुत सारी वैरायटी होती है और इसके फूलों की खुशबू इतनी अच्छी होती है कि क्या बताएं। बिल्कुल रात में तो जैसे इसके आसपास को भी निकलते हैं तो बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आती है। इस पर भी वाइट कलर के ही फूल आते हैं, ये छोटे छोटे फूल होते हैं। इस प्लांट की सबसे खास बात यह है कि ये सर्दी हो गर्मी हो इसकी पत्तियां कभी नहीं सूखती, हमेशा ऐसा ही ये प्लांट हरा भरा रहता है। इसी के ऊपर इसका बीज भी बनता है और कटिंग से भी इसे ग्रो करना बहुत आसान है, प्लांट को बहुत सुंदर लगता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा राखी बेल। राखी बेल भी बोलते हैं, इसे भी कई सारे नामों से जाना जाता है। मैंने इसकी केयर पर वीडियो बनाया हुआ है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो ये भी बहुत ही अच्छी एक बेल है, कहीं पर भी आप फैला सकते हो और इसके फूलों की खुशबू बहुत ही अच्छी है। बिल्कुल इसके पास से निकलते ही इसके फूल में से खुशबू आती है। हमने देखिए इसके पास स्टिक लगा के इस तरीके से इसे फैलाया हुआ है और पूरी गर्मी फूल देने वाली बेल है। बहुत ही सुंदर से इसके ब्लू कलर के फूल आते हैं, पर्पल सा कलर है, ब्लू तो नहीं इसको बोल सकते। और इस पर इसकी खास बात यह है कि बहुत कम केयर में ये चलती है और फैलती बहुत ज़्यादा है, तो आप इसे कहीं पर भी फैला सकते हो। नेक्स्ट हमारा प्लांट है सुगंधराज या गंधराज, तो नाम ही इसका तो सुगंधराज है। ये प्लांट भी वाइट ही फूल इस पर आते हैं और कलियाँ देखिए इस पर फिलहाल कितनी बनी हुई है, क्योंकि इस प्लांट को भी आप कटिंग से तैयार कर सकते हो और इसके फूलों की खुशबू भी बहुत ही अच्छी होती है, आपके गार्डन को बिल्कुल महका कर रखता है ये। इसकी केयर थोड़ा अलग होती है क्योंकि इस प्लांट को देखिए थोड़ा एसिडिक सोइल पसंद होती है और ये प्लांट बहुत जल्दी से मरता भी है अगर हम अच्छे से इसकी केयर ना करें तो। आपको इसके लिए थोड़ी इसमें पानी का भी ध्यान रखना होता है, ना तो बहुत ज़्यादा पानी आपको इसमें डालना होगा और ना ही बहुत कम पानी डालना होगा। तो जब इसकी मिट्टी तैयार करें तो थोड़ा वेल ड्रेन सा रख लीजिए ताकि पानी जल्दी से ड्रेनेज जल्दी से मतलब निकल जाए इसका पानी। नेक्स्ट हमारा प्लांट है गुलाब। गुलाब रोज़ बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट होता है और कलर इसके ढेरों मिलते हैं आपको, हाइब्रिड भी, खुशबू बहुत अच्छी होती है और कटिंग से बहुत इजी गुलाब चल जाते हैं। जो देसी गुलाब होते हैं रेड कलर के, वो तो बहुत ही इजी तैयार होते हैं प्लांट अकॉर्डिंग टू इनके हाइब्रिड के। तो हमारे पास ये हाइब्रिड कलर है, आप देख ही सकते हो, लेकिन ये भी कटिंग से ईजी तैयार हो जाता है। और येलो कलर का जो गुलाब होता है बाकी के गुलाब के अकॉर्डिंग इस वाले में से बहुत ज़्यादा खुशबू आती है। इसके पास से भी अगर हम खड़े होते हैं तो बहुत ज़्यादा खुशबू इसमें से महकती है, सुंदर बहुत लगते हैं गुलाब। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है पारिजात। तो पारिजात भी एक ऐसा प्लांट है जो कि घर में भी शुभ होता है और खुशबू भी इसके फूलों की बहुत अच्छी होती है। अभी इसके फूलों का सीज़न नहीं आया है। वाइट कलर के इस पर फूल बनते हैं जिनके बीच में रेड कलर का छोटा सा निशान टाइप का आपको दिखता है। तो ये प्लांट अगर आप ज़मीन में लगाते हो तो बहुत बड़ा ट्री शेप ये ले लेता है। मेरे पास देखिए ये गमले में है, तो गमले में भी हर साल ये फ्लावरिंग करता है। मैंने इस पर वीडियो बनाया भी हुआ है पहले से, तो ये वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी अगर आप देखना चाहते हो तो किस तरीके से इस प्लांट की केयर की जाती है। ये प्लांट बहुत ही अच्छा होता है। नेक्स्ट प्लांट है हमारा चांदनी का प्लांट। तो चांदनी देखिए दो तरह की होती है, एक सिंगल पेटल वाली होती है जिसके फूलों में से खुशबू नहीं आती है, लेकिन ये जो इसका दूसरा प्लांट होता है इसी की वैरायटी, इसमें डबल पेटल के फूल होते हैं, इसके फ्लावर थोड़े बड़े होते हैं, इसके फूलों में से बहुत अच्छी खुशबू होती है और वाइट कलर के ही ये फूल होते हैं। ये भी प्लांट काफ़ी हार्डी सा होता है, बहुत कम केयर में होता है, ज़्यादा फर्टिलाइज़र वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। बस 15 से 20 दिन में गोबर की खाद या फिर NPK वगैरह इस तरीके के खाद अगर आप डालते रहोगे तो उनसे इन पर फ्लावरिंग ज़्यादा अच्छी होती है। विंटर में इनका डोरमेंसी पीरियड होता है, इन पर इनकी पत्तियां जो होती हैं वो पीली पड़कर गिरना शुरू हो जाती हैं। उस टाइम आपको ज़्यादा केयर करने की या फिर फर्टिलाइज़र डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है, कटिंग से ईजी तैयार हो जाता है। नेक्स्ट हमारा प्लांट है मोगरा। तो मोगरा देखिए सभी को पता है कि मोगरा के फूलों की खुशबू बहुत अच्छी होती है। इनसे जो हम गजरे भी बनाए जाते हैं इसके फूलों से, तो बहुत ही अच्छी सी खुशबू है और वाइट कलर के ही इस पर फ्लावर आते हैं। तो मोगरा को भी आप अपने गार्डन में खुशबू के लिए ज़रूर ऐड कर सकते हो। मोगरा का प्लांट आपको ज़्यादा बड़ा प्लांट लोगे तो 100 रुपीज़ का मिलेगा, अदरवाइज़ 50 रुपीज़ के आसपास आपको ये मिल जाता है। इसके फूलों की खुशबू बहुत अच्छी होती है, कटिंग से बहुत ईजी ये चल जाता है। तो कटिंग से या फिर एयर लेयरिंग से भी आप इसको अपने गार्डन में तैयार कर सकते हो। जो पुरानी पत्ती पीली हो जाती है वो इसका झड़ना शुरू हो जाती हैं। नेक्स्ट हमारा प्लांट है मधुमालती या फिर झुमका वाइन। इसके फूल देखिए एक ही बेल पर इसके फूल बदलते रहते हैं। आज रेड कलर के निकलेंगे, कल व्हाइट हो जाएंगे, उसके बाद बिल्कुल लाइट हो जाएंगे। इस तरीके से ये मेरे घर में फैली हुई है देखिए आप। और इसके फूलों की खुशबू रात में इतनी महकती है, ये बहुत ही ज़्यादा पूरे घर में खुशबू फैला के रखती है। मैंने इसे अपने घर के बाहर ज़मीन में लगाया हुआ है और यहाँ से ये बहुत ऊपर तक फैली हुई है। तो आप अगर झुमका वाइन को लगा रहे हो तो गमले की बजाय अगर ज़मीन में इसे लगाओगे तो ये ज़मीन बहुत फैलती है। अगर आप गमले में लगाना चाहते हो तो इसकी हाइब्रिड वैरायटी लगा सकते हो जो कि ज़्यादा नहीं फैलती है, फूल ऐसे ही देती है वो। तो इसमें भी केयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही हार्डी सी वाइन होती है ये।
इसे भी आप कटिंग से, एयर लेयरिंग से बहुत ईजी तैयार कर सकते हो अपने घर पर बरसात के मौसम में। नेक्स्ट हमारा प्लांट है रजनीगंधा। तो रजनीगंधा की फूलों की खुशबू भी देखिए बहुत ही अच्छी होती है और वाइट कलर के ही इस पर फूल निकलते हैं। रजनीगंधा को हम बल्ब से ग्रो करते हैं। आप मार्च में या फिर फरवरी में इसके बल्ब लगा सकते हो। इस टाइम तक इनकी ग्रोथ इस तरीके की हो जाती है। तो ये बल्ब जो होते हैं इनके आप ऑनलाइन या फिर नर्सरी से परचेज कर सकते हो, मिल जाते हैं बहुत ईजी से। एक पोट में कोशिश करिए 4 से 5 बल्ब लगाइए तो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। खुशबू बहुत ही अच्छी है इसके फूलों की भी। नेक्स्ट हमारा प्लांट है जूही का प्लांट। जूही या फिर जैस्मिन भी आप इसको बोल सकते हो। ये भी मोगरा की तरह ही एक प्लांट है, इस परमानेंट प्लांट है इसे हम बोल सकते हैं। फूल इस पर वाइट कलर के निकलते हैं जिनमें से भीनी भीनी सी खुशबू आती है, बहुत अच्छी। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। कटिंग से, एयर लेयरिंग से बहुत ईजी ये तैयार हो जाता है। 200 या फिर 100 तक आपको ये प्लांट मिल जाता है। मैं इसको अभी देखिए 200 का ही लेकर आई थी, अभी 1 वीक पहले ही, ज़्यादा दिन मुझे इसे लाए हुए नहीं हुए हैं प्लांट को। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है मैग्नोलिया या फिर आप इसको ग्रैंडिफ्लोरा भी बोल सकते हैं। इस पर भी देखिए व्हाइट कलर के फूल आते हैं और बहुत ही ये महकता है, मधुमक्खियां बहुत आती हैं इस पर, बटरफ्लाई बहुत आते हैं। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में खुशबू के लिए ज़रूर ऐड कर सकते हो। इसकी खास बात यह है कि इसका फूल एक बार खिलने के बाद काफ़ी टाइम तक इसी तरीके से खिला रहता है। वाइट कलर के इस पर फ्लावर आते हैं और इसे आप कटिंग से, एयर लेयरिंग से बहुत ईजी तैयार कर सकते हो। आप इसके लिए पोट ले सकते हो 13 से 14 इंच का। अगर ज़मीन में हम लगा देते हैं तो ज़मीन में तो अच्छे से चल ही जाता है प्लांट। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है स्वर्ण चंपा। तो स्वर्ण चंपा जो होता है ये अलग होता है और जो हमारा नाग चंपा होता है प्लूमेरिया वो अलग होता है प्लांट। इसके फूलों की खुशबू भी इतनी अच्छी होती है, बहुत ही अच्छी, और इसका ऑरेंज कलर का फ्लावर देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। ये प्लांट भी आपको नर्सरी में बहुत ईजी मिल जाता है। मेरे पास अभी नहीं है, सिर्फ पिक्स मैं आपको इसकी दिखाऊंगी, लेकिन ये प्लांट देखने में बहुत खूबसूरत होता है और बहुत ज़्यादा केयर भी इनको नहीं चाहिए होती है। बस 20 दिन में, 15 दिन में फर्टिलाइज़र डालते रहेंगे तो उसी से ये बहुत अच्छी ग्रोथ करते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो और पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को Like Share ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए बेल आइकन के साथ। So thank you so much.